नमस्कार दोस्तों, welcome to Studywithneelam. आज हम जानेंगे नीति आयोग और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के मध्य एक समझौता हुआ है, स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट। जानते हैं ये समझौता क्या है और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के बारे में। हाल ही में नीति आयोग ने वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के साथ एक स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट पर हस्ताक्षर किए हैं। नीति आयोग और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के मध्य हुए स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट एक रणनीतिक और तकनीकी स्तर पर साझेदारी है। इसका मुख्य उद्देश्य भारत में खाद्य और पोषण की सुरक्षा सुनिश्चित करना है। इसकी जलवायु परिवर्तन के अनुकूल सह सकने वाली कृषि को बढ़ावा देना भी इसका एक उद्देश्य है। भारत ही नहीं पूरे विश्व में क्या हो रहा है, जलवायु परिवर्तन की वजह से जो वर्षा का पैटर्न है वो चेंज हुआ है। भारत में जो गर्मी है वो ज़्यादा सात से आठ मंथ पड़ने लगी है। इसके साथ ही जो बरसात होती है, ठंडी होती है, इनका टाइम पीरियड कम हो गया है। इस वजह से जो हमारी कृषि है उसमें क्या होता है, बहुत सारी जो किसान जो होते हैं उन्हें मौसम की मार झेलनी पड़ती है, है ना। वैसे भी कहा जाता है कि भारत में जो कृषि है वो मानसून का जुआ है। मानसून अच्छा रहा तो कृषि अच्छी होती है, मानसून में गड़बड़ हुई या मौसम में कोई गड़बड़ हो गई तो दिक्कत हो जाती है, क्योंकि मान अगर फसल अच्छी चल रही है और ओलावृष्टि हो गई तो भी फसल खराब होना ही है। ओके, तो इन सब परिस्थितियों से बचने के लिए ऐसी कृषि को बढ़ावा देना जो जलवायु परिवर्तन के अनुकूल हो। इसका उद्देश्य छोटी जोत वाले किसानों के लिए सशक्त आजीविका का निर्माण करना है और जलवायु परिवर्तन के लिए अनुकूलन क्षमता का निर्माण करना, खाद्य प्रणाली में बदलाव के लिए भी अनुकूलन क्षमता निर्माण में प्रयास करना है। मतलब जो हम खाते हैं, ओके, उस प्रणाली में भी क्या करना है, चेंजेस लाने हैं। तो हमारी खाद्य जो थाली है या हम ये कहें तो उसमें मोटे अनाजों की क्या होती है, कमी पाई जाती है। मोटे अनाजों को हमारी खाद्य श्रृंखला में हम शामिल ही नहीं करते हैं। भारत सरकार मोटे अनाज का महत्व समझते हुए इसके उत्पादन को बढ़ाने के लिए लगातार प्रयास कर रही है। वर्ष 2023 को यूएन के द्वारा इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स, अंतर्राष्ट्रीय मोटे अनाज का वर्ष घोषित किया है। संयुक्त राष्ट्र महासभा में इस प्रस्ताव को भारत ने स्पॉन्सर किया था। सेंटर फॉर एक्सीलेंस का गठन भारत ने किया है, किस एक्ट के तहत? नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के तहत, जिसमें अनाजों का एकीकरण जैसे प्रयास किए गए हैं। मोटे अनाज में जैसे आपका ज्वार, बाजरा, ये सभी चीज़ें आती हैं। मोटे अनाज के नाम से पहचान रखने वाले इन अनाजों को पोषक अनाज के नाम से भी जाना जाता है। मोटे अनाज प्राकृतिक तौर पर ही आयरन, जिंक और कैल्शियम जैसे पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं। मोटे अनाजों के अंतर्गत कोदो, कुटकी, रागी, समा, बाजरा, मक्का, ज्वार आदि आते हैं।
तो ये था वर्ल्ड फूड प्रोग्राम और नीति आयोग के मध्य हुआ समझौता। अब हम देखेंगे वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के बारे में। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम दुनिया का सबसे बड़ा मानवीय संगठन है जो आपातकालीन परिस्थिति में खाद्य सहायता के माध्यम से लोगों की जान बचाने के लिए काम करता है। वर्ष 2020 में नोबेल शांति पुरस्कार से वर्ल्ड फूड ऑर्गेनाइजेशन को सम्मानित किया गया था। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का मुख्यालय रोम, इटली में है। इसे मिला था नोबेल प्राइज 2020 में, तो ये भी आप याद रखेंगे। और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का मुख्य उद्देश्य है जीरो हंगर लेकर आना, मतलब जो हमारे सतत विकास लक्ष्य संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा सत्रह विकास सतत विकास लक्ष्यों में से दूसरे नंबर का है वैश्विक स्तर पर भूख को मिटाना, मतलब जीरो हंगर के लक्ष्य पर पहुंचना, तो ये उसको भी प्राप्त करना चाहता है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि जीरो हंगर कौन सा एस जी डी है, तो ये नंबर टू का है। ओके फ्रेंड्स, तो ये था हमारा एनालिसिस। आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपना सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखिए। Thanks for watching and take care.